क्या होगा? देखिए, कई विकल्प है aparna yadav के पास। पहला कि समाजवादी पार्टी के साथ वो भले वो बीजेपी के साथ हैं, लेकिन आपने नहीं देखा होगा कि कभी भी उन्होंने आ, कह सकते हैं समाजवादी पार्टी के खिलाफ उतने अच्छे तरीके से जो है उनका विरोध किया हो, खिलाफत की हो, या परिवार के किसी सदस्य के खिलाफ उन्होंने बयानबाजी की, वो हमेशा बचती रहती हैं। और यही वो बड़ी वजह है कि ऐसे बीजेपी उन्हें देख रही है कि aparna yadav भले ही आज हमारे साथ हैं, लेकिन समय आने पर कहीं ना कहीं वो बगावत कर सकती है कि aparna yadav जिस तरीके से बयानबाजी करती है वो समाजवादी पार्टी और यादव परिवार के खिलाफ बोलने से बचती हैं। इसके साथ ही aparna yadav ने खुद के दम पर उन्होंने अपना जनाधार नहीं।
नमस्कार, मैं नाजमीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। क्या भारतीय जनता पार्टी ने aparna yadav का सपना तोड़ दिया है? क्या भारतीय जनता पार्टी में एक बड़ी जगह बनाने के लिए और उत्तर प्रदेश में एक बड़ा चेहरा बनने के लिए जिस जद्दोजहद में aparna yadav नजर आ रही थी, उन्हीं जद्दोजहद में भारतीय जनता पार्टी ने पानी फेरने का काम किया है। दरअसल आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी ने 7 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की है। उत्तर प्रदेश में 9 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी ने 7 विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशियों का ऐलान किया है। लेकिन इस लिस्ट में कहीं भी aparna yadav का जिक्र नहीं है। इस लिस्ट में किसी भी तरह से aparna yadav को जगह नहीं दी गई है, जिस आधार पर कहा जा रहा है कि अब क्या करेंगी aparna yadav। क्या aparna yadav अभी भी भारतीय जनता पार्टी संग रहेंगी या फिर भारतीय जनता पार्टी से अलग होने का फैसला ले सकती हैं। दरअसल 7 विधानसभा सीटों पर जिन प्रत्याशियों का ऐलान किया है उसमें कुंदरकी आती है, जिसमें से श्री रामवीर ठाकुर को भारतीय जनता पार्टी ने उतारा है। गाजियाबाद, अ, विधानसभा सीट है जहां पर संजीव शर्मा को चुनावी मैदान में उतारा गया है। खैर विधानसभा सीट है जहां पर सुरेंद्र दिलेर को चुनावी मैदान में उतारा गया है। फूलपुर विधानसभा सीट है जहां पर दीपक पटेल को चुनावी मैदान में उतारा गया है। कटहरी विधानसभा सीट से धर्मराज निषाद को, मझवा विधानसभा सीट से सुचिस्मिता मौर्य को चुनावी मैदान में उतारा गया है। और जो सबसे अहम सीट मानी जा रही थी उत्तर प्रदेश में, जहां कहा जा रहा था कि बड़ा मुकाबला होता हुआ नजर आएगा अगर aparna yadav इस सीट से चुनाव लड़ लेगी, वो सीट है करहल विधानसभा सीट। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने करहल विधानसभा सीट से aparna yadav नहीं बल्कि परिवार के खिलाफ परिवार के चेहरे को तो उतारा, लेकिन उसमें aparna yadav का नाम नजर नहीं आया। आपको बता दें करहल विधानसभा सीट से अनुजेश यादव को चुनावी मैदान में भारतीय जनता पार्टी उतारती हुई नजर आई। अनुजेश यादव धर्मेंद्र यादव के जीजा, एक बड़ा रिश्ता और एक बड़ा संबंध, लेकिन ये पारिवारिक मुकाबला aparna yadav के जरिए भी हो सकता था। लेकिन ये पूरा माहौल अब उत्तर प्रदेश में गर्माता हुआ नजर आ रहा है कि अब aparna yadav करेंगी तो क्या करेंगी। अब कई सवाल बनते हैं। सिराज मेरे सहयोगी मेरे साथ मौजूद हैं। सिराज, क्या लगता है aparna yadav का नाम करहल विधानसभा सीट पर नहीं, भारतीय जनता पार्टी की क्या रणनीति है?
हाँ जी देखिए, ये मुझे लगता है इस वक्त उत्तर प्रदेश के लिहाज से ये एक बड़ी खबर जरूर है, क्योंकि कई मौकों पर aparna yadav का नाम जो है आगे चलता हुआ नजर आ रहा था करहल सीट से। ये वही करहल सीट है नाजमीन जहां से akhilesh yadav ने इस्तीफा दिया जब लोकसभा चुनाव वो जीत गए थे, और यहां से तेज प्रताप यादव को मौका दिया गया है जो समाजवादी पार्टी का एक बड़ा चेहरा है, साथ ही यादव परिवार का हिस्सा भी है। और माना यही जा रहा था कि यादव वोट बैंक में सेंधमारी करने के लिए और जो समाजवादी पार्टी का गढ़ है उसमें किला फतेह करने के लिए aparna yadav को बीजेपी आगे करेगी। योगी आदित्यनाथ जो है aparna yadav पर दाव खेलते हुए नजर आएंगे, लेकिन अभी जो लिस्ट जारी हुई है इसमें कहीं भी aparna yadav का आ, कह सकते हैं नाम नहीं है। और माना यही जा रहा है कि अब aparna yadav का अगला रुख क्या रहेगा, क्योंकि आपने देखा कि aparna yadav की नाराजगी खुलकर सामने आई थी जब महिला आयोग का उपाध्यक्ष उन्हें बनाया गया था और मामला इतना बढ़ गया था कि योगी आदित्यनाथ, इसके साथ ही भूपेंद्र चौधरी और आ, कह सकते हैं जो तमाम बड़े दिग्गज नेता हैं बीजेपी के, वो बात करते हैं, मीटिंग करते हैं, बैठ के करते हैं, लेकिन बात जो है वो बनती हुई नहीं नजर आई। इसके बाद जो है कहीं ना कहीं बीजेपी के चाणक्य जो है वो इस लड़ाई में कूद पड़ते हैं और इस पूरे के पूरे मामले पर गृह मंत्री अमित शाह जो है एक्शन लेते हुए नजर आते हैं, वो खुद संज्ञान में लेते हैं और aparna yadav से बातचीत करते हुए नजर आते हैं। उसके बाद से देखा गया कि aparna yadav राजी हो जाती हैं। लेकिन एक महत्वपूर्ण बात आपने जरूर देखी होगी कि जब aparna yadav aparna yadav और पति प्रतीक यादव संग योगी आदित्यनाथ की मुलाकात होती है और इस मुलाकात को लेकर कई सवाल उठ रहे थे, क्या aparna yadav अभी पद ग्रहण करने को राजी इसलिए हुई हैं ताकि उन्हें उपचुनाव में मौका दिया जाएगा, क्या भारतीय जनता पार्टी में समय आने पर उपचुनाव के बाद कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी, या फिर दो हज़ार सत्ताईस का इंतजार करेगी aparna yadav, या फिर ये तमाम जो मीटिंग्स है ये सिर्फ aparna yadav को राजी करने के लिए हुआ है क्योंकि जो सर पर उपचुनाव है उसमें खामियाजा ना भुगतना पड़े।
देखिए सिराज, मैं यहाँ पर रोकना चाहूंगी।
जी
आखिरकार aparna yadav को साइड करके क्या भारतीय जनता पार्टी वसूल करना चाहती है? आ, उत्तर प्रदेश में अगर हम जातियों की बात करें तो हर जाति अपने वर्ग में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, लेकिन करहल विधानसभा सीट पर जिक्र करें तो यादवों की समुदाय की, यादव समुदाय की बात करें, उनकी आबादी ज्यादा दिखाई देती है। aparna yadav कब तक इंतजार करेंगे और aparna yadav यहाँ पर मूक दर्शक की तरह क्यों नजर आ रही हैं?
जी देखिए, मुझे लगता है अभी जो राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज है, लेकिन उतना मीडिया में इसको दिखाया नहीं जा रहा है। लेकिन जाहिर सी बात है aparna yadav की जो नाराजगी थी उस समय जब उन्हें उपाध्यक्ष बनाया गया था, उस समय आपने देखा होगा कि उनके संपर्क जो है शिवपाल सिंह यादव से माने जा रहे थे और माना जा रहा था कि अब कुछ ही देर में समाजवादी पार्टी में वो वापसी करते, करने को जो है देख रही हैं और समाजवादी पार्टी में वो वापसी करेंगी। लेकिन किसी भी तरीके से देखा जाए तो गृह मंत्री अमित शाह से जब बात होती है उसके बाद मामला जो है ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता है। लेकिन अब देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये काफी अहम सवाल है उत्तर प्रदेश की राजनीति के लिहाज से कि aparna yadav का अगला कदम क्या होगा। देखिए कई विकल्प है aparna yadav के पास। पहला कि समाजवादी पार्टी के साथ वो जुड़ती हुई नजर आए, इसके साथ ही दो सत्ताईस का या तो फिर इंतजार करें, बीजेपी में ही रहना है तो, या फिर पार्टी के साथ ऐसे ही जो है जो पद मिल रहा है उसे ग्रहण करें और बनी रहें। क्योंकि देखिए अब aparna yadav पे कुछ खास विकल्प इसलिए भी नहीं है क्योंकि उन्होंने चुनाव कभी जीता नहीं है और खुद के दम पर कभी चुनाव नहीं जीता। भले ही उन्हें सपा में रहते हुए टिकट जरूर मिला, लेकिन उन्होंने जीत दर्ज नहीं कर पाती और यही बड़ी वजह है कि aparna yadav पर बीजेपी दाव नहीं खेल रही है। देखिए इसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि aparna yadav पर बीजेपी हमेशा से चाहती थी कि उन जगहों पर दाव खेला जाए जहां पर समाजवादी पार्टी का गढ़ है या फिर जहां से उनके परिवार के लोग चुनाव लड़ते हैं। लेकिन aparna yadav पहले ही संदेश दे चुकी हैं कि मैं परिवार के खिलाफ कभी भी चुनाव नहीं लड़ूंगी। तो मुझे लगता है इन तमाम बयानबाजियों के चलते aparna yadav खुद को मुश्किलों में डाल आ, आ, कहीं ना कहीं उन्होंने खुद को मुश्किलों में डाल लिया है। और जाहिर सी बात
देखिए, यहाँ पर मैं टोकना चाहूंगी, अगर aparna yadav परिवार के खिलाफ नहीं उतरेंगे और भारतीय जनता पार्टी परिवार के अलावा किसी और सीट पर उन्हें उतारेगी नहीं, तो फिर राजनीति में आने का क्या ही वजूद यहाँ पर रह जाता है?
जी। देखिए aparna yadav बहुत ही आ, आ, कह सकते हैं कि एक अच्छे तरीके से राजनीति खेल रहे हैं, क्योंकि देखा जाए तो भले ही वो बीजेपी के साथ हैं, लेकिन आपने नहीं देखा होगा कि कभी भी उन्होंने आ, कह सकते हैं समाजवादी पार्टी के खिलाफ उतने अच्छे तरीके से जो है उनका विरोध किया हो, खिलाफत की हो या परिवार के किसी सदस्य के खिलाफ उन्होंने बयानबाजी की हो, वो हमेशा बचती रहती हैं। और यही वो बड़ी वजह है कि ऐसे बीजेपी उन्हें देख रही है कि aparna yadav भले ही आज हमारे साथ हैं, लेकिन समय आने पर कहीं ना कहीं वो बगावत कर सकती हैं और इसीलिए बीजेपी मुझे लगता है उनको बड़ी जिम्मेदारी देने से बचती रही है, क्योंकि ये मुझे लगता है aparna yadav की एक अग्नि परीक्षा की तरह है कि आपके अंदर कितना धैर्य है, कितना सब्र है, आप कब तक जो है हमारे साथ बनी रहती हैं। लंबे वक्त से देखे जाए तो वो महज कार्यकर्ताओं की तरह ही जो है ट्रीट पाती थी उनको और कार्यकर्ताओं की जैसा ही उनके साथ व्यवहार होता था। लेकिन जिस तरीके से अभी जो महिला आयोग का उपाध्यक्ष बनाया गया है, इस, इसके बाद से उनकी नाराजगी खुलकर सामने आई थी, लेकिन अब उपचुनाव में उन्हें पूरी तरीके से दरकिनार किया गया है, उन्हें कोई भी टिकट नहीं मिली है। इसके साथ ही अब कहीं ना कहीं देखना दिलचस्प होगा कि क्या akhileshyadav aparna yadav को कोई ऑफर भेजेंगे, क्या शिवपाल सिंह यादव उनसे संपर्क साधेंगे या फिर aparna yadav खुद शिवपाल सिंह यादव के जरिए समाजवादी पार्टी में वापसी करेंगी। ये तमाम पहलू हैं जिन पर कहीं ना कहीं अभी बात करना काफी ज्यादा जरूरी है। और उत्तर प्रदेश में देखिए नौ सीटों पर विधानसभा के चुनाव होने, सात सीटों पर कहीं ना कहीं बीजेपी ने अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। तेरह दिसंबर का, माफ कीजिएगा, तेरह नवंबर का वो दिन होगा जब नौ सीटों पर विधानसभा के चुनाव होंगे। और देखिए ये उपचुनाव योगी आदित्यनाथ के लिए भी काफी अहम मानी जा रही है और उनके आत्मसम्मान से भी इसे जोड़कर देखा जा रहा है। वहीं समाजवादी पार्टी और कह सकते हैं कि akhileshyadav जो हैं वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से फ्रंट पर आ गए हैं और उन्होंने भी इस उपचुनाव को बिल्कुल भी हल्के में लेने का आ, नहीं आ, उनका मूड नजर आ रहा है और उन्होंने भी तमाम प्रयास किए हैं। और जाहिर सी बात है इन दोनों ही पार्टियों के बीच अब देखना होगा किस तरीके से जो जंग है वो छिड़ती हुई नजर आएगी और आखिर इन नौ सीटों में से किसको किसको जो है बढ़त मिलती हुई नजर आएगी।
देखिए, एक छोटा सा सवाल लेना चाहूंगी। आपने बीच में ये कहा कि aparna yadav की अग्नि परीक्षा है और अभी ज़्यादा समय नहीं हुआ है, कितना समय चाहिए 2022 से लेकर 2024?
जी। जी।
आ जाता है। दूसरी बात, अगर हम बात करें संघमित्रा मौर्य की, यहाँ पर स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी हैं, अलग हैं, पिता अपनी पार्टी का गठन करते हैं, बेटी भाजपा में यहाँ पर पूर्व सांसद हैं। यहाँ पर वरुण गांधी, मेनका गांधी का जिक्र कर लें, वो भी कांग्रेस पार्टी या परिवार का हिस्सा थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में आ जाते हैं। जितिन प्रसाद की बात करें, कांग्रेस पार्टी का हिस्सा थे, भारतीय जनता पार्टी में आ जाते हैं। तो ये भी तो चेहरे हैं जिन्हें भारतीय जनता पार्टी ने आते ही मौका दे दिया, लेकिन aparna yadav को नहीं दिया जा रहा।
जी देखिए, मैं पहले ही कह चुका हूं कि aparna yadav जिस तरीके से बयानबाजी करती हैं वो समाजवादी पार्टी और यादव परिवार के खिलाफ बोलने से बचती हैं। इसके साथ ही aparna yadav ने खुद के दम पर उन्होंने अपना जनाधार नहीं बनाया है और समाजवादी पार्टी में जब उनका टिकट कटा तभी उन्होंने बगावत किया। तो ये तमाम चीज़ों को मद्देनजर देखते हुए अभी कहीं ना कहीं उनको और लंबा इंतजार करना पड़ सकता है।
देखिए बिल्कुल, यहाँ पर बात करें तो स-, समाजवादी पार्टी, अ, सबका साथ लेकर चल रही है। अ, जो एक नारा भारतीय जनता पार्टी का था, सबका साथ सबका विकास, कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी मिलकर फिर चुनाव लड़ेंगी। बेशक यहाँ पर शर्त है कि कांग्रेस पार्टी सपा के सिंबल पर चुनाव लड़ती हुई नजर आएगी। तो वहीं दूसरी तरफ देखें तो भारतीय जनता पार्टी सिर्फ अकेले अपने दम पर ही चलना चाहती है, ना सिर्फ aparna yadav को बल्कि अपने सहयोगी दलों को भी दरकिनार करती हुई नजर आई है। 7 सीटों पर उम्मीदवारों को उतारना, यानी कि मात्र 2 सीटें ही यहां पर बच जाती हैं और भारतीय जनता पार्टी इन 2 सीटों पर क्या खेल करती हुई नजर आएगी, ये भी एक अहम मुद्दा बन जाता है। अब इस पूरे मुद्दे को लेकर क्या लगता है कि aparna yadav को क्या करना चाहिए? aparna yadav को सपा में जाना चाहिए या भारतीय जनता पार्टी में यूं ही बने रहना चाहिए? इस पूरे मुद्दे को लेकर अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।